हे गाइस राम राम आप सभी को। तो अभी हम दुकान पर आए थे और आप सभी के बहुत कमेंट आ रहे थे कि भाई केक बनाओ केक बनाओ। तो हमने यहाँ पर लिया है दस वाला बिस्कुट का पड़ा और मेरे पास पैसे है ही नहीं तो घर जाना पड़ेगा, मेरे को पैसे लेकर आना पड़ेगा। तो गाइस हम तो उनके पैसे देकर आ गए और यहाँ पर अभी हम रोटी वोटी गर्म कर रहे हैं और यहाँ पर हमारी निंजा हथौड़ी चल रही है और हमने सब्जी सब्जी भी ले ली है और हम यहाँ पर लाए थे सेव, जो आप सभी को बता देता हूँ, बारीक सेव है ये और इसको मैं खोल देता हूँ यार, बहुत ही अच्छी है और हमारी स्टैंड है ना, वो भी टूट गई है। तो इसका थोड़ा सा टूट गई है मतलब कल से मैंने देखा यार, बहुत बुरी लग रही है मतलब ये। तो फ़िलहाल तो अच्छी है, पर देखते हैं अब आगे क्या होता है। और हमारे पास सूटर भी नहीं है, ठंड भी पड़ रही है, लेकिन हाँ मैं बॉडी बनाता ना तो मेरे को इतनी ठंड नहीं बचती है अभी। और ये देखो हमने सेव भी खोल दी है और यहाँ पर निंजा थोड़ी चल रही है। और यहाँ पर हमारे जो भी आ, क्या बोलते हैं रोटी वोटी गर्म हो रही है देखो यार। ये हमने गैस चला रखा है और यहाँ पर गैस भी चल रहा है और रोटी गर्म हो जाएगी तीन तीन रोटी एक साथ सेक रहा हूँ। ऐसा दिमाग किसके साथ होता है? मतलब किसके पास होता है? हमारे पास होता है हमारे गाँव वालों के पास होता है ऐसा दिमाग। तो इसलिए चलो रोटी वोटी गर्म करते हैं और आप सभी को परोसते हैं मतलब मैं खाता हूँ। और यहाँ पर हमने तवा भी नीचे उतार दिया है और ये देख सकते हैं हमारी रोटी भी गर्म हो ही रही है। और हमने सोचा कि इसको नीचे उतार देते हैं और सब्ज़ी में सेव वेव भी डाल देते हैं यार, बहुत मस्त लगते हैं। तो हमने सेव भी डाल दिए और यहाँ पर निंजा हथौड़ी चल रही है, बहुत ख़तरनाक। और पता नहीं हथौड़ी जी क्या करेंगे, चलो रोटी वोटी भी खाते हैं और आप सभी को बताते हैं। लीजिए आप सभी खा लीजिए, पहले तो बहुत ही मस्त है रोटी वोटी भी, बहुत मस्त लग रही मेरे को तो। खाना खाना खाने के बाद हमने केक बनाया था और मैंने आधा केक खा भी लिया और टेस्टी है यार, इसलिए खाता हूँ। हम्म बहुत टेस्टी है ना, इसलिए खा लिया मैंने। यहाँ पर चाय बनाई, यहाँ पर निंजा थोड़ी चल रही थी और यहाँ पर केक एक बनाया था और यहाँ पर हमारी स्टैंड लगी हुई है और बाहर का उजाला तो बहुत ही खतरनाक ही। शाम पड़ चुकी है, नहाना धोना सब करना है, पर क्या करे, लाइट हाइट भी नहीं है ना इसलिए। तो गाइस हमने दरवाज़ा हरवाज़ा भी लगा दिया यहाँ पर और हमारी साइकिल पड़ी, इसको लेकर हम जाने वाले हैं अपनी लोकेशन पर। और हमने वहाँ पर टाटी आटी भी खोल दिए और चलते हैं यार अपनी लोकेशन पर। तो गाइस ये हमारी लोकेशन है और यहाँ पर यार आप सभी देख ही सकते हैं, अभी हमारी साइकिल को हम ले जा रहे हैं क्योंकि हमने सारी शूट कर ली है। और यहाँ पर हम मिनी ब्लॉग का जो भी वॉइस ओवर करते हैं वो करेंगे। और शाम पड़ चुकी है, वैसे मेरे को एक घंटा लग जाएगा यहीं पर। तो यार क्या होता है देखते हैं यार, बहुत लेट हो जाऊंगा और नहा धोना भी करना है, पता नहीं आज का दिन क्या होगा। हे गाइस अभी हम उठ चुके हैं और अभी हम जा रहे हैं पानी ले पानी लेने के लिए। यहाँ पर हमने ली है कड़िया और नेज लेने के लिए मैं जा रहा हूँ यहाँ पर। और ये नेज भी ले ली हमने और वहाँ पर पड़ी हमने हमारी जो टंकियाँ। और अभी जाएंगे हम पानी आने लेने के लिए और हमारी साइकिल बाहर आ पड़ी है और अभी एक बज गए हैं। तो साढ़े बारह साढ़े बारह बजे मैं उठा था और भाई रोटी वोटी सभी खानी है, सब काम करना है। और आज रेस्ट करेंगे और आप सभी के लिए ब्लॉग बनाएँगे। तो चलो पानी आने बढ़ते हैं पहले तो। तो कहूँ ये टंकियाँ लेकर, और मैंने सोचा कि दो और टंकियाँ लेकर आते हैं क्योंकि आज नल आए थे, लेकिन मैं भी भूल गया और नींद में था। तो भैया फिर बहुत लेट उठा हूँ और अभी जाएँगे घर पर दो और टंकियाँ लेकर, फिर पानी आनी भरेंगे और फिर खाना पीना करेंगे। तो गाइस यहाँ पर हमने गगरी में गगरी में कोडी डाल दी। तो देख सकते हैं यहाँ पर अभी हम पानी आनी भरेंगे और ये ऐसे नेज जाती है, मतलब ये गगरी जाती है कुड़ी में और वहाँ जाकर पानी भरती है और ऐसे पानी भरा जाता है। तो चलो हम पानी आनी भरते हैं। तो गाइस आज हम बनाएँगे चाय हाई। हमने पानी आने तो भर लिया था, यहाँ पर हम ले जा रहे हैं भगोनी और ये क्या बोलते हैं, एक इसमें मग्गा झारी और ये सभी यहीं पर रख देते हैं। और लोटी वोटी भर के अपन बनाते हैं यार चाय। अपने यहाँ पर मतलब दूध वूध तो नहीं है क्योंकि रात को लाते हैं ना तो वो दूध रहता नहीं है, मैं पी लेता हूँ रात को ही। तो चलो यार पानी आनी भर लेते हैं यहाँ से और उसमें चाय आई बनाते हैं। और यहाँ पर मैंने पत्ती अत्ती भी ले लिए और देखो यहाँ पर अपन इसमें पानी कोड़ देते हैं। वैसे भी क्या करेंगे यार, तो पानी अपन ने कोड़ दिया है। और यहाँ पर अपन पत्ती अत्ती भी डाल देते हैं, पत्ती भी डाल दी अपन ने। और ये रही शक्कर, और ये शक्कर भी डाल देते हैं यार, क्या करें यार, शक्कर तो डालनी पड़ती, शक्कर ज़्यादा हो जाएगी क्या, नहीं और डाल देते हैं। <laughs> तो इसे अपन शक्कर डाल देते हैं। और आज क्या है कि मतलब मैंने अंकल को बोला था, जो सब्जी वाले होते हैं ना उनको, कि मेरे मतलब जो भी मैं बॉडी बनाऊंगा ना तो उसके लिए मैंने कुछ सामान मंगवाए हैं। तो देखते हैं आज क्या होता है, वो सामान आ जाए तो अपन रात को ही बॉडी बना, वैसे बॉडी बनाना तो मेरा स्टार्ट है, क्योंकि अब मैं दो दिनों से बॉडी बनाने लगा तो ऐसा लगा कि भाई बदमाश बन गया हूँ मैं। <laughs> ऐसा लग रहा है मेरे को भाई सब खतरनाक। चलो गैस वैस जलाते हैं यहाँ पर, गैस चालू करके। लाइट तो आ नहीं रही है पर क्या करेंगे, गैस जला लेते हैं अपन। गैस तो जला लिया अपन ने, भगोनिया गोनिया भी रख देती हैं। और ये ये चाय बनती है इतने में तो यार क्या बताए, पर बन जाएगी वैसे भी। और आप सभी को पीना है तो कमेंट करना कि हमको चाय बनाकर पिलाओ, चाय बनाकर पिलाएंगे आप सभी को। और बताइए आप सभी के मतलब क्या क्या बनाना है, मतलब मैगी है, रोटी है, सब्जी है, क्या क्या बनाना है, मतलब ये बताना आप सभी कमेंट में, तो वो सब अपन बनाएंगे। बस थोड़ा टाइम लगेगा मेरे को वो सब पहले जैसी कि ज़िंदगी लाने में थोड़ा टाइम लगेगा यार। मेरे को भी चाहिए वही पहले वाली ज़िंदगी। ऐसी ज़िंदगी में यार सुबह शाम को मतलब तीन दो बजे सो, फिर वही सुबह बहुत लेट उठो। तो पहले भी ऐसे ही हो रहा था पर अभी भी ऐसे ही हो रहा है। हाँ पर उस टाइम में थोड़ा जल्दी उठा करता था और अब बहुत लेट ऐसे हो रहा है। तो कोई ना यार, मेरे को सुबह का पता नहीं चलता है, बहुत लेट उठता हूँ ना इसलिए। तो हमारी चाय बनकर तैयार हो जाए इतने में अपन आप सभी से बाद में बात करते हैं। तो आप सभी को तो पता ही यार, मैं इतने बड़े घर से तो हूँ नहीं और हमारी चाय भी बनकर तैयार हो गई। हाँ तो हर एक चीज़ में मेहनत की ज़रूरत होती है, जैसे कि चाय बनाना, रोटी बनाना, जो भी करना काम, उसमें बहुत मेहनत की ज़रूरत होती है। और यहाँ पर हमने चाय वाय बनाकर तैयार कर दी। हमारे पास दूध नहीं है, मैंने बताया था कि हम शाम को लाते हैं दूध, और अब शाम को लाते हैं दूध तो भाई क्या कर सकते हैं। और बॉडी बनाते हैं ना, इसलिए शाम को लाते हैं। तो चलो आप सभी चाय पी लीजिए और मैं भी पी लेता हूँ, बहुत ही गर्म है ऐसे तो थोड़ी ठंडी होने देते हैं या पी लेते हैं फिर। अगर ऐसे जल्दी करोगे तो मुंह भी जल सकता है। इसी तरह मेहनत धीरे धीरे होती है, जल्दबाजी नहीं। तो यहाँ पर हम लेकर आए हैं पेंड खजूर और केले। तो ये किस लिए लेकर आए हैं? क्योंकि हम बॉडी बनाते हैं ना, तो उसी के लिए अपन को कुछ ना कुछ तो पीना होगा, इसीलिए ये लेकर आया हूँ। तो फिर से चलते हैं अपन दुकान पर। तो अभी हमने सोचा कि दुकान पर नहीं, सबसे पहले अपन शायरी वायरी बनाकर आते हैं, फिर उसके बाद चले गए दुकान पर, ताकि बहुत काम हो जाए अपना और लेट भी ना हो। तो इसलिए मैंने सोचा, क्योंकि अपन दुकान पर तो फिर भी जाकर आ जाएंगे ना। तो चलो अभी शायरी वायरी बनाकर आते हैं और दुकान पर जाते हैं फिर बाद में। तो अभी हम दुकान पर आए थे, यहाँ पर हमने एक थैली भुंगड़ा लिया है और गोल भी ले लिया है। हे गाइस, हम यहाँ पर उठ चुके हैं, तो यहाँ पर हम गर्म पानी कर रहे हैं। तो यहाँ पर गर्म पानी किस लिए कर रहे हैं आपको तो पता ही है, सुबह उठते ही गर्म पानी पीना चाहिए, तो इसीलिए हम गर्म पानी कर रहे हैं।
हम आ जाते हैं बॉडी बनाने। कुछ देर बॉडी बनाने के बाद हम अपने साइटों की प्रैक्टिस करते हैं और यहाँ पर हमने देखा है कि हमारी ठेली को उंदरी ने काट दिया था। उंदरी ने कुछ सोचा नहीं, हमारी ठेली को कतर दिया। तो आज हम जूस बनाएंगे। तो सबसे पहले हमने मिक्सर में दूध कूट दिया, फिर हम खजूरा लेते हैं और दूध में डाल देते हैं। फिर हम दो केले लेते हैं और मिक्सर में डाल देते हैं। फिर यहाँ पर हम गुड़ लेते हैं और गुड़ के टुकड़े कर करके हम दूध में डाल देते हैं। फिर हम भुंगड़ा का पाउडर लेते हैं, इसको भी दूध में मिला देते हैं। हमने मिक्सर चलाकर सभी का जूस बना दिया और आप सभी के लिए जूस बनकर तैयार हो गया। जिस भाई को जूस बनवाना है वो कमेंट करे और हम भी जूस पीने लग जाते हैं।
तो आज हमने जूस भी बना लिया था और आप सभी ने वीडियो में भी देख लिया होगा। बहुत मेहनत से हमने पूरा कमरे की लाइट जला दी और यहाँ पर हम रोटी वोटी खा रहे थे, रोटी तो खत्म हो चुकी है और अब सेव है खा लेते हैं और आप सभी को उस कमरे को बताते हैं जिसमें हमने गुलूप लगाए हैं। तो गाइस ये रहा मेरा कमरा जिसमें मैंने पहला गुलूप जलाया और ये देखो तीन और गुलूप जल गए हैं। यहाँ पर पहला गुलूप, दूसरा गुलूप, तीसरा गुलूप, चौथा गुलूप, पांचवा गुलूप। तो ये पांच गुलूप लग रहे हैं अपने कमरे में और आज लगाए हैं। आपने वीडियो देखा होगा। तो चलो यार अभी अपन चलते हैं लोकेशन पर, इनको बंद करते हैं। <laughs> और क्या है कि अंधेरा होता है ना, इसलिए लगाए मैंने। तो चलो यार चलते हैं, बहुत लेट हो गया आज मैं, और अपनी लोकेशन पर चलते हैं, वहीं पर फुल फाल मज़ा करते हैं और आज का ब्लॉग यहीं पर एंड करते हैं। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग्स में, जब तक के लिए धन्यवाद।